नारियल का तेल या डीजल, केरोसिन मिल जाए तो ठीक है, अगर केरोसिन नहीं मिलता है तो नारियल का तेल और डीजल दोनों को मिक्स कीजिए और ब्रेक शू के ऊपर। हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस चैनल पर। आज मैं आपको जानकारी देने वाला हूँ गाड़ी के ब्रेक शू में जो आवाज़ आती है उसे हम कैसे ठीक करें। तो सबसे पहले हम समझते हैं कि ये आवाज़ आती क्यों है। सबसे ज़्यादा सर्दियों के और बारिश के मौसम में ये आवाज़ आती है सीढ़ के कारण या पानी हमारे ब्रेक शू या ड्रम में चला जाता है तो जिसके कारण इसमें आवाज़ आती है। क्योंकि हमारे ड्रम में जहाँ ब्रेक शू लगे होते हैं वहाँ पर छोटी सी जंग लग जाती है या पानी भर जाता है तो सीण टाइप की हो जाती है, जिस कारण से वहाँ पर आवाज़ आती है। तो आपका इस इस प्रॉब्लम को ठीक करने का सॉल्यूशन सबसे पहला ये है कि आप सबसे पहले अपने जो व्हील है उसको निकालिए। व्हील को निकालने के बाद आपको आपके ब्रेक शू पर काम करना होगा। ब्रेक शू पर काम मतलब आपको सबसे पहले अपना ब्रेक शू निकालना होगा और ड्रम को अच्छी तरह से यानी कि ठीक तरह से साफ़ कीजिए आप सबसे पहले। जब हमारा ड्रम अच्छी तरह से ठीक हो जाता है या सूख जाता है, उसके बाद आप उसे पुट्टी वाला जो रेत पेपर आता है अपने पास, सौ नंबर रेत पेपर बोलते हैं जिसे, तो सौ नंबर रेत पेपर लेके आप उसे और उसे बारीकी से उसको साफ़ कीजिए, प्रॉपर तरीके से उसे साफ़ कीजिए। आप चेक कीजिए कि कहीं कोई धार तो नहीं रह गई है। आराम से आ, थोड़ा सावधानी पूर्वक कीजिए क्योंकि इसमें हाथ में चोट भी आ सकती है। आप किसी मैकेनिक के द्वारा करवा सकते हैं आपकी निगरानी के। तो सबसे पहले आप इसकी सफाई करवाइए और ब्रेक शू को भी अच्छे से साफ सफाई करवाइए और सूखने के लिए कुछ देर रख दीजिए ताकि ब्रेक शू पूरी तरह से सूख जाए। अगर गीला हो तो, अगर सूखा है तो उसे कुछ नहीं करवाना, आपको सिर्फ साफ़ करवाना है। अब साफ़ करवाने के बाद आप एक काम कीजिए, आप कोकोनट का मतलब कि नारियल का तेल या डीजल, केरोसिन मिल जाए तो ठीक है, अगर केरोसिन नहीं मिलता है तो नारियल का तेल और डीजल दोनों को मिक्स कीजिए और ब्रेक शू के ऊपर दो चार बूंद लगा दीजिए। दोनों ब्रेक शू के ऊपर जो हमारा एक सेट लगा होता है तो दोनों के ऊपर लगा दीजिए और आप ब्रेक शू को फिट कर दीजिए। फिर देखिए आपकी जो बाइक है या जो गाड़ी है जो आवाज़ करती थी ब्रेक लगाने पर, हंड्रेड परसेंट आवाज़ नहीं करेगी और आपका ब्रेक शू बिल्कुल ठीक हो जाएगा और ब्रेक भी प्रॉपर तरीके से लगेगा। तो ये जानकारी आपको कैसी लगी, इसे आप इस्तेमाल करें और इसके बाद जब आप इसका रिजल्ट देख लें उसके बाद वीडियो में आकर कमेंट करें कि आपको ये जानकारी कैसी लगी और आपको इससे कितने परसेंट फ़ायदा हुआ है। तब तक के लिए नमस्कार।